नमस्कार दोस्तों, खबर पर जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। राज्य राज चुनाव पूरी तरह से उलझता दिख रहा है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद एक बार फिर से पंचायत चुनाव की लॉटरी निकल सकती है। यानी पंचायत चुनाव में उम्मीदवारों का समीकरण पूरी तरह से बदल गया है। बदलते समीकरण के बीच सरपंचों की जमीन खिसकती नजर आ रही है। राजस्थान में सरपंच चुनाव पूरी तरह से उलझ चुका है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब एक बार फिर से पंचायत चुनाव की लॉटरी निकल सकती है। यानी पंचायत चुनाव में उम्मीदवारों का समीकरण पूरी तरह से बदल चुका है। प्रदेश के चार हजार पाँच सौ अट्ठासी ग्राम पंचायत, 140 पंचायत समितियां कोर्ट के फैसले से प्रभावित हो रही है। अगर लॉटरी निकली तो उम्मीदवारों की तैयारियां धरी की धरी रह जाएगी। पंचायत चुनाव में तीन पदों के उम्मीदवारों की जमीन खिसक सकती है। सरपंच, पंचायत समिति सदस्य और प्रधान पद के उम्मीदवार लॉटरी से प्रभावित होंगे। चर्चा इस बात की भी है, क्या पंचायती राज, जिला परिषद और पंचायती समिति सदस्यों के चुनाव देरी से भी हो सकते हैं। इस सब के बीच सरपंच उम्मीदवारों की जमीन खिसक चुकी है, क्योंकि कोर्ट और वोट दोनों पर सरपंच उम्मीदवारों का पूरा फोकस देखा जा रहा है। ऐसे में सरपंच उम्मीदवारों की उलझनें लगातार बढ़ती जा रही है। अगर लॉटरी निकली तो कई सरपंच उम्मीदवार का सपना सपना बनकर रह जाएगा। पंचायती राज चुनाव से जुड़ी कोई भी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें न्यूज़ 24 आरजे हिंदी को।